Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। ये Question Paper है आपका जो है hindi literature का और पेपर टू है ये, ठीक है। पेपर टू का नाम आपके है hindi कथा साहित्य। ये आपका पहले था जो एनुअल एग्जामिनेशन होता था, वार्षिक परीक्षा बीए पार्ट टू का। तो कुछ लोगों का क्या है भाई कि जो है बैक पेपर लगा हुआ है, या कुछ लोगों का अभी भी एनुअल ही एक प्रकार से कुछ विश्वविद्यालय की परीक्षा हो सकता है, हो रही हो, ठीक है। तो उनके लिए एक प्रकार से, और ख़ास करके जो BA 3rd Semester में है hindi gadya जिनको पढ़ना है उनके लिए भी महत्वपूर्ण है, चूँकि hindi कथा साहित्य में hindi gadya से बनने वाले ही प्रश्न आपको यहाँ पर दिखाई पड़ेंगे। तो यहाँ से आप BA 3rd Semester में है तो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है यह वीडियो, ठीक है। अगर आप एनुअल एग्जाम में पेपर टू आपका hindi कथा साहित्य आपका जो पढ़ना पड़ता था पहले, तो उसके लिए भी महत्वपूर्ण। बाकी hindi gadya से रिलेटेड प्रश्न यहाँ पर बहुत सारे आपको दिखाई पड़ेंगे, तो आपके लिए भी महत्वपूर्ण है। आज मेरे पास एक जो है स्टूडेंट ने पेपर इसको भेजा और कहा कि जो है सर जी इसको सॉल्व करवा, 2022 का पेपर है, 2023 में प्रश्न पूछने की संभावना बहुत ज़्यादा है, तो hindi gadya के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें 100 ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे गए थे, ठीक है, और उनमें से केवल 50 प्रश्न ही करने थे। ओके, आइए देखते हैं पहला प्रश्न आपसे मैं तीव्र गति से पढ़ने का प्रयास करूंगा। ऑब्जेक्टिव टाइप के हैं, प्रश्नों को देखेंगे। पहला प्रश्न आपका है कि भगवती चरण वर्मा किस काल के लेखक हैं भाई? तो ये आधुनिक काल के लेखक हैं। Option number D correct answer होगा आपका। दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया था कि इनमें से दलित कहानीकार कौन है? दलित कहानीकार ओम प्रकाश वाल्मीकि हैं। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। कहानी सम्राट प्रेमचंद है और ऐतिहासिक कहानीकार जो हैं वो जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, तीसरा नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। निम्नलिखित में से दलित कहानी कौन सी? दलित कहानी इनमें से कौन सी भाई? दलित कहानी इनमें से है भाई आपका पच्चीस चौका डेढ़ सौ। पच्चीस चौका डेढ़ सौ जो कहानी है ये ओम प्रकाश वाल्मीकि की ही है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। चौथा नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि कमलेश्वर कृत कहानी है, कमलेश्वर की रच, इनमें से कौन सी रचना है? तो पूस की रात ये मुंशी प्रेमचंद की है, ठीक है। ईदगाह भी मुंशी प्रेमचंद की है। गुंडा जयशंकर प्रसाद की, राजा निर्बंसिया जो कहानी बच रही है आपकी ये कमलेश्वर की कहानी है। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न आपसे पूछा गया था। पांचवा प्रश्न, जयशंकर प्रसाद किस युग के लेखक हैं? तो भाई आदिकाल के नहीं, ना भक्ति काल के, ना रीति काल के, आधुनिक काल में वो भी छायावाद के उन नायकों में से एक हैं, यानी छायावाद के प्रवर्तक का जो एक प्रकार से दर्जा भी जयशंकर प्रसाद जी को ही दिया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। छठा नंबर प्रश्न आप देखेंगे, भगवती चरण वर्मा कृत उपन्यास है। भगवती चरण वर्मा कृत उपन्यास इनमें से कौन सा है भाई? देखिए चित्रलेखा उपन्यास किसका है बताएं? चित्रलेखा उपन्यास है भगवती चरण वर्मा का ही है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। कंकाल किसका है? कंकाल आपके जयशंकर प्रसाद जी का है। गोदान आपको पता होगा किसका है? गोदान उपन्यास के लेखक है, सबसे जबरदस्त किसान जीवन की त्रासदी का वर्णन करने वाला उपन्यास है मुंशी प्रेमचंद जी का, ठीक है, उपन्यास सम्राट कहे जाते हैं। अगला प्रश्न सातवां नंबर आप प्रश्न देखेंगे, पूछा गया था कि श्रीलाल शुक्ल कृत उपन्यास है। श्रीलाल शुक्ला ने इनमें से कौन सा उपन्यास लिखा था भाई? तो श्रीलाल शुक्ला जी का जो उपन्यास है इनमें से राग दरबारी जो है ये श्रीलाल शुक्ला जी का उपन्यास है। ये सब प्रश्न आपसे ऑब्जेक्टिव मतलब पूछ सकता है hindi gadya में खास करके। प्रश्न देखेंगे, चित्रलेखा उपन्यास के लेखक हैं। चित्रलेखा उपन्यास के लेखक कौन है भाई, फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। अभी अभी मैंने बताया चित्रलेखा उपन्यास के लेखक कौन है, भगवती चरण वर्मा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न नौवां नंबर आप प्रश्न देखेंगे, चित्रलेखा उपन्यास किस समस्या पर आधारित है भाई? तो चित्रलेखा जो उपन्यास है ये खास करके पाप और पुण्य के प्रश्न पर आधारित है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। दसवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन मतलब महिला कहानीकार हैं? तो ओम प्रकाश वाल्मीकि दलित कहानीकार हैं और जयशंकर प्रसाद ऐतिहासिक हैं, कमलेश्वर जो है एक प्रकार समकालीनता भी में आते हैं, मन्नू भंडारी जो हैं ये महिला कहानीकार हैं। ऑप्शन नंबर इसका भी करेक्ट आंसर होगा। दलित विमर्श से भी जुड़ी रही, मतलब उससे स्त्री विमर्श से। अगला प्रश्न आपका ग्यारहवां नंबर आंचलिक कहानी का मतलब आंचलिक उपन्यासकार या आंचलिक कहानीकार। आंचलिक मतलब होता है अंचल से जुड़े रहना, यानी कि गांव के प्रति कहानी लिखना, गांव के लिए कहानी लिखना, गंवई कहानी लिखना। तो उनमें नाम आता है फणीश्वरनाथ रेणु का। Option number D correct answer होगा। बारहवां नंबर प्रश्न आपसे आपको दिया गया था कि कहानी सम्राट किस लेखक की उपाधि है? प्रेमचंद जी को कहानी सम्राट, उपन्यास सम्राट दोनों कहा जाता है। Option number A correct answer होगा। इन्होंने लगभग तीन सौ से अधिक कहानियां लिखी थी प्रेमचंद जी ने। तेरहवां प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर, कर दीजिएगा, तीव्र गति से आगे बढ़ने का प्रयास करता हूं। अगला प्रश्न आपका है, hindi sahitya में प्रथम उपन्यास कौन सा है भाई? परीक्षा गुरु उपन्यास है लाला श्रीनिवास दास का। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखिए, कंकाल, तितुली, इरावती, ये तीनों उपन्यास आपके किसके हैं? जयशंकर प्रसाद जी की इरावती अपूर्ण ही है, ठीक है। अगला प्रश्न बाद में जाकर के पूरा हुआ है, जयशंकर प्रसाद जी की मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न आप देखेंगे, चौदह नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था। चौदहवां नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में से hindi कहानी के तत्व हैं। कथानक hindi कहानी का तत्व है, उद्देश्य भी, भाषा, शैली, ठीक है। और एक इसके अलावा आप देखते हैं जो है जो है आ, क्या बोलते हैं, कथोपकथन हो गया, देश काल वातावरण हो गया, ये सब कहानी कला के तत्व होते हैं। ऑप्शन नंबर इसका डी लगाएंगे ये सभी। पंद्रहवां प्रश्न आप देखेंगे, समकालीन राजनीति पर व्यंग्य किस उपन्यास में किया गया है? देखिए गोदान जो है जीवन की त्रासदी को दिखाता है, क्लियर। इनमें से जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, राग दरबारी उपन्यास जो है ये समकालीन राजनीति पर व्यंग्य किया गया है। सोलहवां नंबर प्रश्न आप देखेंगे, सोलहवां नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, कलम का सिपाही किसे कहते हैं भाई? तो कलम का सिपाही मुंशी प्रेमचंद जी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। सत्रहवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया कि ऐतिहासिक कहानीकार कौन है भाई? इनमें से ऐतिहासिक कहानीकार है जयशंकर प्रसाद जी, क्लियर, ये बात ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अठारहवां नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, तो BA 3rd Semester के छात्र छात्राओं के लिए यह लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण है, hindi gadya वालों के लिए, और बाकी जिनका एनुअल होने वाला है, बैक पेपर लगा हुआ है hindi का पेपर टू का, उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है ये प्रश्न है कि संसार में पाप कुछ भी नहीं है, वह केवल पुण्य के दृष्टिकोण की विषमता का दूसरा नाम है। यह कथन किस रचना से लिया गया है भाई? तो यह कथन जो लिया गया है वो चित्रलेखा से लिया गया। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, उन्नीस नंबर प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद कृत कहानी कौन सी है? जयशंकर प्रसाद की कहानी भाई देखेंगे, गुंडा भी कहानी जयशंकर प्रसाद की ही लिखी है, आंधी कहानी के लेखक भी जयशंकर प्रसाद है, आकाशदीप कहानी भी जयशंकर प्रसाद ने लिखी है। ऑप्शन नंबर डी लगाएंगे, ये सारी कहानियां जयशंकर प्रसाद द्वारा लिखित है। बीसवां प्रश्न आपसे पूछा गया कि महाप्रभु रत्नाकर मतलब कि रत्नांबर के दोनों शिष्यों के क्या नाम थे भाई? तो एक का नाम था श्वेतांक और दूसरे का नाम था जो है विशाल देव। ऑप्शन नंबर इसका बीस का करेक्ट आंसर होगा ए ऑप्शन, ठीक है। चित्रलेखा उपन्यास के दोनों पात्र हैं। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न, चित्रलेखा किस उम्र में विधवा हो गई? चित्रलेखा उपन्यास की जो नायिका है चित्रलेखा, वो किस उम्र में विधवा हो गई थी भाई? तो अट्ठारह वर्ष की उम्र में विधवा हो गई थी और उसके बाद में उसने प्रेम भी करा था। किससे करा था प्रेम, ये प्रश्न भी पूछेगा। ये प्रश्न पूछे चित्रलेखा को जो है वैद्योपरांत यानी जो है वैद्य मतलब विधवा होने के उपरांत उसको किससे प्रेम हो गया था? तो उसको उसको किससे प्रेम हो गया था भाई? उसको प्रेम हो गया था कृष्णादित्य से। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। तेईस नंबर आपसे प्रश्न पूछा गया है कि चित्रलेखा उपन्यास में योगी पात्र कौन सा है? तो चित्रलेखा उपन्यास में जो योगी पात्र है अपने आप को कहता है कि सारी काम वासनाओं पर मैंने नियंत्रण स्थापित किया है, वो उसका नाम है कुमारगिरी। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। चौबीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि राग दरबारी उपन्यास किस सन में रचना इसकी होती है? राग दरबारी उपन्यास की, तो राग दरबारी उपन्यास की रचना जो होती है उन्नीस सौ अड़सठ में होती है। ऑप्शन नंबर इसका डी, प्रकाशन होता है उन्नीस सौ अड़सठ में। अगला प्रश्न देखेंगे पच्चीस नंबर प्रश्न, श्रीलाल शुक्ला की किस रचना पर धारावाहिक का निर्माण हुआ है? तो किस पर हुआ है भाई, किस पर हुआ है? श्रीलाल शुक्ला जी की कौन सी रचना जिस पर धारावाहिक यानी सीरियल बन चुका है भाई? तो वो रचना आपकी है, वो रचना है राग दरबारी। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे छब्बीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया है कि राग दरबारी कौन सा पात्र मतलब राग दरबारी का कौन सा पात्र आज की क्रांतिकारी युवा पीढ़ी का प्रतीक है? तो कौन सा है भाई, कौन सा है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए रूपन बाबू है, ये छात्र संघ का नेता। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा स्कूल में, कॉलेज में। अगला प्रश्न देखेंगे सत्ताईस नंबर, श्रीलाल शुक्ला जी की रचना कौन सी इनमें से? श्रीलाल शुक्ला जी की रचना देखिए राग दरबारी भी है, सोनी घाटी का सूरज भी और पहला पड़ाव भी। सत्ताईस नंबर का डी करेक्ट आंसर होगा। ये सारी रचनाएं श्रीलाल शुक्ला जी की हैं। अगला प्रश्न अट्ठाईस नंबर देखेंगे, राग दरबारी के पात्र हैं रूपन बाबू, रंगनाथ वैद्य जी तीनों हैं। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया उनतीस नंबर प्रश्न देखेंगे, राग दरबारी का कौन सा पात्र नायक के रूप में शुरू से अंत तक बना रहता है? तो कौन बना रहता है भाई, वो कौन बना रहता है? तो उनतीस का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर इसका बी यानी रूपन बाबू। और इसके अलावा अगर नायक के रूप की, नायक की बात की जाए तो नायक इसमें आपके रहते हैं, ठीक है, वैद्य जी, लेकिन ऑप्शन नंबर बी रूपन बाबू भी बने रहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, राग दरबारी में किस गांव का उल्लेख मिलता है? राग दरबारी में किस गांव का उल्लेख मिलता है भाई? तीस नंबर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गोप शिवपालगंज का। अगला प्रश्न इकतीस नंबर देखेंगे, रूपन बाबू और बद्री पहलवान किसके पुत्र थे? तो ये वैद्य जी के पुत्र थे। इकतीस नंबर का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, बत्तीस नंबर प्रश्न पूछा गया था कि कानपुर और कलकत्ता नगर का वर्णन किस कहानी में हुआ है? तो कानपुर और कलकत्ता नगर का जो वर्णन हुआ है भाई, ये हुआ है जो है किस कहानी में, ये ये हुआ है भाई किस कहानी में? ये कहानी आपकी है, बत्तीस नंबर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यही सच है कहानी, मन्नू भंडारी की कहानी है और इसी में है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, तैंतीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, संजय किस कहानी का पात्र है? तो संजय जो कहानी का पात्र है भाई, वो किस कहानी का पात्र है? यही सच है कहानी का पात्र है, मन्नू भंडारी ने लिखा इस कहानी को। अगला प्रश्न आप देखेंगे, अगला प्रश्न है आपका चौंतीस नंबर, चंदा किस कहानी की पात्र है भाई? चंदा किस कहानी की पात्र है? तो चंदा जो है ये राजा निर्बंसिया कहानी की पात्र है, कमलेश्वर की रचना है, राजा निर्बंसिया कहानी है। अगला प्रश्न देखेंगे पैंतीस नंबर, घीसू माधव का संबंध क्या है? घीसू माधव बाप और बेटे हैं, ठीक है ये, और ये घीसू और माधव जो हैं ये कफन कहानी के दोनों पात्र हैं, क्लियर। आगे बढ़ते, कफन कहानी किसकी? मुंशी प्रेमचंद जी की, 1936 में लिखी गई है। अगला प्रश्न छत्तीस नंबर प्रश्न, बुधिया किसकी पत्नी है? तो बुधिया जो है, बुधिया माधव की पत्नी। किसकी पत्नी है बुधिया भाई? बुधिया जो है ये माधव की पत्नी है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न सैंतीस नंबर, आलसी और कामचोर कौन था? आलसी और कामचोर घीसू और माधव दोनों बड़े ही आलसी और कामचोर थे, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अड़तीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, यही सच है कहानी के लेखक कौन है? यही सच है Mannu Bhandari, option number C correct answer होगा अड़तीस का। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, अगला प्रश्न आपका है उनतालीस नंबर प्रश्न है, देखेंगे सभी लोग। उनतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था भाई, ये 2022 का Question paper है, लेकिन आपकी परीक्षा के दृष्टि से महत्वपूर्ण है। एक स्टूडेंट ने मेरे पास भेजा तो मैंने कहा कि सॉल्व करवा दिया जाए, ठीक है। चले, रजनीगंधा फिल्म किस रचना पर बनी है भाई, फटाफट से बताएंगे। रजनीगंधा जो फिल्म बनी है किस रचना पर बनी है? तो रजनीगंधा जो फिल्म बनी है भाई वो बनी है यही सच है कहानी पर, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। चालीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, बच्चन सिंह किस कहानी का पात्र है भाई? तो बच्चन सिंह जो कहानी है वो राजा निर्बंसिया कहानी उसी का पात्र है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है इकतालीस नंबर प्रश्न है, पच्चीस चौका डेढ़ सौ कहानी के लेखक कौन है? तो Om Prakash Valmiki, option number D correct answer होगा। बयालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया कि कमलेश्वर की रचना कौन सी? राजा निर्बंसिया, मांस का दरिया, कितने पाकिस्तान, ये सब कमलेश्वर की रचनाएं हैं, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। ये सारे प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है आपके hindi gadya वालों के लिए, यानी BA 3rd Semester वाले छात्र छात्राओं के लिए। तिरालीस नंबर प्रश्न है, ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है, बताएं। ओम प्रकाश वाल्मीकि चूंकि आपके पाठ्यक्रम में भी संकलित है, तो ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना इनमें से कौन सी भाई? देखें, जूठन आपके पाठ्यक्रम में जूठन ही रचना संकलित है, और घुसपैठिए, सलाम, ये तीनों रचनाएं किसकी? ओम प्रकाश वाल्मीकि की, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आपका आ चुका है चौवालीस नंबर, देखेंगे मन्नू भंडारी की रचना है आपका बंटी महाभोज, यही सच है, तीनों रचनाएं ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया, देखेंगे सभी लोग, पैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था कि hindi sahitya की प्रथम कहानी कौन सी है। देखिए इनमें देखिए माधवराव सप्रे की नवीन शोधों के हिसाब से एक कहानी आई है माधवराव सप्रे की एक टोकरी भर मिट्टी, वो hindi की पहली कहानी 1901 में प्रकाशित हुई थी, मित्र पत्रिका से छत्तीसगढ़ से प्रकाशित होती थी। तो माधवराव सप्रे उसके लेखक है एक टोकरी भर मिट्टी की। तो नवीन शोधों के हिसाब से पता चला है कि hindi की प्रथम कहानी वो है। लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ला जी ने hindi की प्रथम कहानी किसको बताया है? इंदुमती को। इंदुमती कहानी के लेखक हैं किशोरीलाल गोस्वामी, ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। 1900 ईस्वी में सरस्वती पत्रिका से hindi की पहली कहानी इंदुमती प्रकाशित हुई थी, जिसको लेकर के विद्वानों ने इस पर कहा कि ये छाया मतलब कि टेम्पेस्ट एक रचना है शेक्सपियर की, उसका एक प्रकार से छाया अनुवाद है रचना, मतलब इस रचना की मौलिकता पर प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया लोगों ने, और खास करके लेकिन शुक्ला जी प्रथम कहानी इसी को माने, 1900 में प्रकाशित हुई थी सरस्वती पत्रिका से।
छियालीस नंबर प्रश्न आप देखेंगे, इंदुमती कहानी के लेखक कौन है? किशोरीलाल गोस्वामी, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा छियालीस का। अगला प्रश्न आप देखेंगे, सैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया था, तीव्र गति से बढ़ने का प्रयास। अगला प्रश्न है, तीसरी कसम कहानी के लेखक कौन है भाई? तीसरी कसम कहानी के लेखक कौन है? फणीश्वरनाथ रेणु, बताएँ। फणीश्वरनाथ रेणु। और तीसरी कसम एक आंचलिक कहानी है और ये आंचलिक कहानीकार भी हैं, आंचलिक उपन्यासकार भी हैं फणीश्वरनाथ रेणु जी। तीसरी कसम का एक नाम और है, उर्फ माले, मतलब मारे गए गुलफाम। तो तीसरी कसम या मारे गए गुलफाम एक ही कहानी, हीरा मन और हीराबाई पर पूरी कहानी इर्द गिर्द घूमती रहती है, ठीक है। बीएचयू के सिलेबस में भी ये कहानी संकलित है। अगला प्रश्न आप देखेंगे एमए के सिलेबस में। अगला प्रश्न है, फणीश्वरनाथ रेणु की रचना इनमें से कौन सी? तीसरी कसम, लाल पान की बेगम, मैला आंचल, ये सारी की सारी रचनाएं फणीश्वरनाथ रेणु की। ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। आपके पाठ्यक्रम में फणीश्वरनाथ रेणु की रचना संकलित है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, राजा जगपति किस कहानी के पात्र हैं? राजा जगपति किस कहानी के पात्र है भाई? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। उनचास नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? उनचास नंबर के करेक्ट आंसर क्या होगा? तो ये राजा निर्बंसिया, राजा जगपति जो है राजा निर्बंसिया कहानी के पात्र हैं। पचास नंबर प्रश्न आप देखेंगे, राजा निर्बंसिया यह कहानी कौन सुनाता था? माँ सुनाती थी बचपन में। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, इक्यावन नंबर प्रश्न है, नहीं मैं व्यक्ति से नहीं मिलती, मैं केवल समुदाय के सामने आती हूँ, व्यक्ति का मेरे जीवन में कोई संबंध नहीं है। चित्रलेखा उपन्यास में यह कथन किसका है? तो चित्रलेखा उपन्यास में यह कथन चित्रलेखा का ही है। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट होगा ए। इक्यावन नंबर का करेक्ट आंसर ए होगा। ये चित्रलेखा किससे कहती? बीजगुप्त से कहती, तो ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न बावन नंबर आप देखेंगे, बावन नंबर प्रश्न है, रूपन बाबू अठारह साल के थे, वे स्थानीय कॉलेज की दसवीं कक्षा में पढ़ते थे। यह पंक्ति किस रचना से संबंधित है भाई? तो यह रचना और कौन सी है आपकी? यह रचना है ऑप्शन नंबर राग दरबारी, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट आंसर होगा। तिरपन नंबर आपका प्रश्न है, मरना है तो जल्दी मर, मर क्यों नहीं जाती, मतलब जल्दी मरना है तो जल्दी मर क्यों नहीं जाती, यह कथन किस रचना से भाई? ये कफन कहानी से है, मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है। घीसू माधव बैठे हैं और आलू जो है भूजी गई थी, उसी आलू को खा रहे हैं, ठंडी का महीना था। अब घीसू कहता है कि तू जा करके देख ले माधव से, तो माधव कहता है कि मरना है तो मर क्यों नहीं जाती, मतलब जल्दी क्यों नहीं मर जाती है, ये माधव कहता है। यानी कि आप देखेंगे बड़ी, आप जब कहानी पढ़ेंगे कभी कफन कहानी, बड़ी ज़बरदस्त कहानी, आप पढ़ लीजिएगा एक बार, ठीक है, आपके पाठ्यक्रम में भी संकलित है, ठीक है, 3rd Semester वालों। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप देखेंगे, चौवन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, कौन प्रसव वेदना से तड़प कर मर गई भाई? तो बुधिया जो थी माधव की पत्नी, वो जो है प्रसव वेदना से तड़प करके मर गई। लेकिन आलू चूंकि भूज भूजी आलू थी, अब मधुआ सोच रहा था कि घिसुआ ज़्यादा ना खा ले, घीसू सोच रहा था कि माधव ज़्यादा ना खा ले। इसी चक्कर में क्या ना घीसू देखने गया ना माधव देखने गया, ठीक है, और वो मर गई बुधिया। इसी प्रकार से आलसी थे दोनों लोग।
अगला प्रश्न आप देखें, पचपन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया, घीसू माधो क्या भून करके खा रहे थे भैया? तो आलू भून करके खा रहे थे। छप्पन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, छप्पन नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया कि कैसा बुरा रिवाज है कि जिसे जीते जी तन ढाकने को चीथड़ा भी ना हो, उसे मरने पर नया कफन चाहिए, यह कथन किस कहानी से है? तो यह कथन किस कहानी से भाई? कफन कहानी से। Option number C correct answer होगा। सत्तावन नंबर प्रश्न आप देखेंगे, hindi sahitya की मतलब hindi sahitya मतलब hindi sahitya गद्य की विधा है, उपन्यास, कहानी, निबंध, ये सारी विधाएं ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। अट्ठावन नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है कि भीषम साहनी कृत कहानी कौन सी? चीफ की दावत, ये कहानी इन्हीं की, बिल्कुल चीफ की दावत भीषम साहनी की कहानी है। कफन कहानी मुंशी प्रेमचंद की है, ठीक है। तीसरी कसम फणीश्वरनाथ रेणु की है। और राजा निर्बंसिया मैंने आपको बताया था किसकी कहानी, फटाफट से बताओ। राजा निर्बंसिया के बारे में मैंने बार बार आपको बताया है, ये बताओ आपकी किसकी कहानी, अभी मैंने शुरुआत में बता दिया था। उनसठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, उनसठ नंबर प्रश्न भीषम साहनी कृत रचना कौन सी भाई? चीफ की दावत। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा उनसठ का। उनसठ नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा भैया आपका? उनसठ नंबर का करेक्ट आंसर होगा आपका, देखेंगे उनसठ नंबर प्रश्न आपका क्या आ चुका है भाई, उनसठ नंबर का आपका करेक्ट आंसर होगा। देखिए भीषम साहनी की रचना चीफ की दावत, तमस, बसंती तीनों है, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा इसका, ठीक है। अगला प्रश्न आप देखेंगे साठ नंबर प्रश्न है, राजा निर्बंसिया कहानी के लेखक कौन है? बताओ भाई, मैंने पूछा भी था, बताओ करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? बिल्कुल कमलेश्वर राजा निर्बंसिया कहानी के लेखक हैं, option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे इकसठ नंबर है, चीफ की दावत में दावत कहाँ पर रखी जाती है? तो घर पर रखी जाती है सामनाथ के, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आपका है बासठ नंबर, मिस्टर सामनाथ किस कहानी के पात्र है? तो चीफ की दावत कहानी के पात्र है मिस्टर सामनाथ। मिस्टर सामनाथ के घर पर उनके चीफ आते हैं, ठीक है, और अपनी माता को जिस प्रकार से वो करता है, छुपाने का प्रयास करता है, बड़ी दयनीय स्थिति है, वृद्धों की समस्याओं पर आधारित है खास करके। अगला प्रश्न तिरसठ नंबर, गुंडा कहानी की पात्र गेंदा कौन थी? बताएँ। तो गुंडा कहानी की पात्र जो गेंदा थी ये राजमाता पन्ना की दासी थी, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे चौसठ नंबर प्रश्न है, कुबरा मौलवी किस कहानी का पात्र है? ये गुंडा कहानी का पात्र था, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर है। गुंडा कहानी के लेखक जयशंकर प्रसाद है। अगला प्रश्न आप देखेंगे पैंसठ नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, गुंडा कहानी में किस का, स्थान का जिक्र मिलता है? तो गुंडा कहानी में जो है काशी यानी कि बनारस के बारे में बताया गया है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। छियासठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, गुंडा कहानी में गुंडा किसे कहा गया है? ननकू सिंह को गुंडा कहा गया है, ऑप्शन नंबर छियासठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? छियासठ का ये ऑप्शन करेक्ट होगा आपका। अगला प्रश्न आप देखिएगा सड़सठ नंबर प्रश्न, गुंडा कहानी के लेखक कौन है? प्रसाद जी हैं, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अड़सठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, कफन के पैसे घीसू माधो ने क्या कर दिए भाई? तो कफन के पैसे जब इन लोगों को मिला और गांव वालों ने मिल करके जब जो है मर गई बुधिया, तो गांव वाले इकट्ठा हुए, उन्होंने देखा तो उन लोगों ने कोई चार आना, कोई दो आना, कोई एक आना, इस प्रकार से पैसे इकट्ठे होने लगे और सभी कुल मिलाकर के पैसे इकट्ठे हुए पाँच रुपये कुल मिलाकर के पूरे गाँव से। अब इन लोग, ये लोग दोपहर के समय चले गए जो है कफन लाने के लिए गए बाहर। अब जब कफन लाने के लिए घीसू और माधो जाते हैं, रास्ते में होटल देखा भैया, और दस बारह साल पहले के भूखे थे, बड़े दिनों के भूखे थे। एक बार किसी की पार्टी थी, उसी में भोजन वोजन किए थे।
और बहुत भूखे थे और उन्होंने जाया गया पूड़ी खाया और फिर दारू भी पिया, बगल में भिखारी भी खा रहा था, उसको भी कहा कि लो तुम भी खाओ, इस प्रकार से। तो पूड़ी और शराब पी लिया, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न उनहत्तर नंबर प्रश्न है, घीसू माधव किस जाति से संबंधित है भाई? तो घीसू माधव चमार जाति से संबंधित है, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा। सत्तर नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, घीसू माधव किस कहानी के पात्र हैं? तो ये कफन कहानी के पात्र हैं, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। इकहत्तर नंबर प्रश्न, शिवपालगंज की पंचायत के मतलब किस पंचायत के अंतर्गत आता है भाई? देखें अब ये पंचायत के अंदर, इस पर मैंने रिसर्च नहीं किया, छोड़ दो इस प्रश्न को, कोई दिक्कत नहीं है। अगला प्रश्न आप देखते हैं, राग दरबारी उपन्यास किसके बीच खींचा तान? तो ये यथार्थवाद और आदर्शवाद, इसके बीच में खींचा तान दिखाया गया है एक प्रकार से, कहीं यथार्थवाद और आदर्शवाद के प्रति एक प्रकार से आप देखते हैं, कभी यथार्थवाद कभी आदर्शवाद, इस प्रकार से। तिहत्तर नंबर आप प्रश्न देखेंगे, राग दरबारी उपन्यास के लेखक कौन है? राग दरबारी उपन्यास के लेखक कौन है भाई? फटाफट से बताने का प्रयास करेंगे। राग दरबारी उपन्यास के लेखक कौन है? राग दरबारी पर उनको मिल चुका है श्रीलाल शुक्ला जी को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला हुआ है। तो तिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? राग दरबारी उपन्यास के लेखक कौन है? श्रीलाल शुक्ला जी हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखेंगे, चौहत्तर नंबर प्रश्न, राग दरबारी उपन्यास के गांव शिवपालगंज में कितने थाने भाई? शिवपालगंज में कितने थाने हैं ये भी मैंने नहीं इसको रिसर्च किया, कोई दिक्कत नहीं इससे, ये प्रश्न आपका आएगा नहीं। आगे देखेंगे, छंगामल इंटरमीडिएट कॉलेज किस पंच, किस किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत खुला, इसका भी कोई मतलब नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपका आ चुका है, छिहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे। ये मैंने सोचा कुछ प्रश्न ऐसे थे, लगभग इसमें से पचास से छप्पन प्रश्न ऐसे हैं आपके जो कि खास करके आपके BA 3rd Semester से भी रिलेटेड थे, इसीलिए मैंने सोचा आपको ऑब्जेक्टिव बता दिया जाए। अगला प्रश्न छिहत्तर नंबर, राग दरबारी का कौन सा पात्र रंगीला नेता के रूप में हमारे सामने आता है? तो भाई वो रूपन बाबू, ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा छिहत्तर का। छिहत्तर छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? छिहत्तर का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर इसका ए, ठीक है। अगला प्रश्न देखेंगे, सतहत्तर नंबर प्रश्न आपका आ चुका है। सतहत्तर नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, घीसू माधव को कफन के पैसे किनसे प्राप्त हुए थे भाई? तो घीसू माधव को कफन के पैसे जो प्राप्त हुए थे वो गांव वालों से प्राप्त हुए थे, पाँच रुपये। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अठहत्तर नंबर प्रश्न आपका आ चुका है, राग दरबारी उपन्यास में किस पात्र के द्वारा शिक्षक पर व्यंग किया गया है? प्रिंसिपल साहब के द्वारा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। उन्यासी नंबर प्रश्न, राग दरबारी उपन्यास का कथानक कितने परिच्छेद में विभाजित है भाई? तैंतीस परिच्छेद में है। उन्यासी का करेक्ट आंसर क्या होगा? सॉरी पैंतीस में है, ठीक है। उन्यासी का बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा, पैंतीस, पैंतीस परिच्छेदों में पैंतीस भागों में विभाजित है राग दरबारी का उपन्यास का वो। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया अस्सी नंबर प्रश्न आप देखेंगे, पच्चीस चौका डेढ़ सौ कहानी का मूल भाव क्या है भाई? जातिगत भेदभाव और शोषण। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट आंसर होगा। इक्यासी नंबर प्रश्न है, पच्चीस चौका डेढ़ सौ किस विधा की रचना है? तो ये कहानी विधा की रचना, ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर इक्यासी का। अगला प्रश्न आप देखेंगे, राग दरबारी किस विधा की रचना है भाई? राग दरबारी जो है एक उपन्यास है, किस क्या है भाई? राग दरबारी क्या है? राग दरबारी उपन्यास है श्रीलाल शुक्ला जी का। Option number A correct answer होगा। तिरासी नंबर प्रश्न देखेंगे, चीफ की दावत किस विधा की रचना है? कहानी है चीफ की दावत फणीश्वरनाथ रेणु की, सॉरी चीफ की दावत जो है भीषम साहनी की रचना, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा।
मुख्य पात्र कौन है? मिस्टर सामनाथ हैं। अगला प्रश्न आप देखेंगे, वैद्य जी के नौकर का क्या नाम है भाई? वैद्य जी के नौकर का क्या नाम है? वैद्य जी के नौकर का क्या नाम है भाई? चौरासी करेक्ट आंसर क्या होगा? वैद्य जी के नौकर का नाम है आपका मंगलदास, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। और इसका वैसे नाम था शनिचर, ठीक है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, पचासी नंबर, राग दरबारी का कौन सा पात्र हमेशा नशे में रहता है? पचासी का करेक्ट आंसर क्या होगा भाई? सी ऑप्शन बिल्कुल, जोगनाथ जो है हमेशा नशे में रहता है। अगला प्रश्न आप देखेंगे, छियासी नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया, राग दरबारी के पात्र शनिचर का असली नाम क्या है? तो शनिचर का असली नाम क्या है भाई? मंगलदास, जो नौकर है उसी का जो है उसको शनिचर कहते हैं, उसका असली नाम मंगलदास है। अगला प्रश्न आप देखते हैं, सतासी नंबर पूछा गया, प्रेम के क्षेत्र में अपवित्रता का कोई स्थान नहीं है, यह कथन किस का है भाई? तो ये कथन जो है आपका राग दरबारी का ही, ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है अठासी नंबर, लेक्चर का मजा तो तब है जब सुनने वाला भी समझे कि यह बकवास कर रहा है, यह कथन किस रचना का है? जैसे मैं कभी पहले पढ़ाता था तो लोग कह रहे कितना कितना लेक्चर देता है भाई, जो है आ, क्या बकवास कर रहा है, इस प्रकार से। तो वो खास करके लेक्चर का मज़ा तभी आता है जब सुनने वाला भी समझे कि यह बकवास कर रहा है। यह कथन किस रचना का है? तो यह कथन जो है भाई ये राग दरबारी का ही है, ऑप्शन नंबर इसका सी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, नवासी नंबर प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ना हम पाप करते हैं ना पुण्य करते हैं, पंक्ति किस रचना की भाई? यह जो है रचना कौन सी है? यह रचना है चित्रलेखा, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा नवासी का। अगला प्रश्न नब्बे नंबर आपकी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, चित्रलेखा के पात्र हैं, चित्रलेखा, बीजगुप्त, श्वेतांक के तीनों हैं, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा। अगला प्रश्न आप सभी लोग देखेंगे, अगला प्रश्न इक्यानबे नंबर प्रश्न देखेंगे, चित्रलेखा किस विधा की रचना भाई? चित्रलेखा जो है आपकी किस विधा की रचना है? इक्यानबे नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? चित्रलेखा उपन्यास है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। बानबे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, पाप पुण्य का चिरंतन प्रश्न किस रचना का कथानक है भाई? तो ये चित्रलेखा का ही है, ऑप्शन नंबर डी लगा दीजिएगा बानबे का। अगला प्रश्न आप देखिएगा, तिरानबे नंबर प्रश्न आपसे पूछा गया। एक बार सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मात्र अभी 24 मिनट होने वाले हैं और 24 मिनट मिनट में एक मिनट तो लगभग इंट्रोडक्शन में चला गया, बाकी 23 मिनट के अंतर्गत आपके लगभग 90 से ऊपर प्रश्न हो चुके हैं। और तीव्र गति से बढ़ेंगे तो 25 मिनट में आपका एक मिनट में चार क्वेश्चन मैंने करवाने का प्रयास किया है। 25 मिनट में आप देखेंगे पच्चीस चौका सौ, ठीक है, इस प्रकार से। तिरानबे नंबर प्रश्न, तीव्र गति से बढ़ने का प्रयास, तुम नहीं जानती, तुम नहीं जानती कर्ज कोढ़ का रोग होता है, एक बार लगने से तन को गलाता ही है, मन भी रोगी हो जाता है। यह कथन किस कहानी का, मतलब किस किस रचना का है बताएँ। तिरानबे करेक्ट आंसर क्या होगा? बिल्कुल ये राजा निर्बंसिया का है, ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न चौरानबे नंबर, पहली तनख्वाह के रुपए हाथ में थामे अभाव के गहरे अंधकार में रोशनी की उम्मीद से भर आया था। यह पंक्ति किस रचना से भाई? यह पंक्ति जो है खास करके ये पच्चीस चौका डेढ़ सौ रचना की है, सुदीप जो है इसका उसी के बारे में बात कर रही है यहाँ पर।
अगला प्रश्न, सुदीप किस कहानी का पात्र है भाई? तो पच्चीस सौ का डेढ़ सौ कहानी का पात्र है, ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना है, option number D correct answer होगा पंचानबे का। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, छियानबे नंबर प्रश्न, हीरामन किस रचना का पात्र है? तो हीरामन तीसरी कसम का पात्र है, तीसरी कसम उर्फ मारे गए गुलफाम, रचना है फणीश्वरनाथ रेणु की। अगला प्रश्न आप देखते हैं, सत्तानबे नंबर प्रश्न आपका आ चुका है स्क्रीन पर, कफन की रचना किस सन में हुई भाई? 1936 में हुई, ऑप्शन नंबर इसका सी लगा दीजिएगा। अड़सठ अट्ठानबे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, तीसरी कसम के पात्र कौन है भाई? देखिए गाड़ीवान हीरामन भी है और दरोगा जी भी है, हीराबाई है जो कि इसके बैलगाड़ी में बैठ करके गाड़ी में आती है और इसी पर कहानी पूरी लगभग इसी के इर्द इर्द गिर्द ही घूमती है। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, डी करेक्ट आंसर होगा तीसरी कसम, ठीक है, यानी इन सभी पात्र उसी के हैं। निन्यानबे नंबर प्रश्न आप देखेंगे, प्रश्न आपका है कि मारे गए गुलफाम किस कहानी का अन्य नाम है? तो तीसरी कसम का ही अन्य नाम है, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। आपसे एक प्रश्न और पूछता है कि गैंग्रीन कहानी का अन्य नाम क्या है? तो भाई रोज कहानी है, ठीक, गैंग्रीन और रोज कहानी एक ही है और ये है अज्ञेय जी की। सौ नंबर प्रश्न आप देखेंगे, लास्ट प्रश्न आपका है कि निम्न में से आंचलिक कहानी है। आंचलिक कहानी कौन सी भाई? तीसरी कसम जो है ये फणीश्वरनाथ रेणु की है और आंचलिक कहानीकार फणीश्वरनाथ रेणु जी भी है और तीसरी कसम आंचलिकता पर ही आधारित कहानी है। तो इस प्रकार से आपके सौ प्रश्न हो चुके हैं। यह आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थे, इसीलिए मैंने सोचा कि यह प्रश्न पत्र भी आपके समक्ष प्रस्तुत कर दिया ताकि आपको आसानी हो हिंदी को समझने में खास करके, और बहुत अच्छे तरीके से आप अपने जो प्रीवियस ईयर Question Paper है उनको जान सकें। महासंग्राम रिवीजन क्लास जियोग्राफी का भी आपके समक्ष जल्द ही आने वाला है, तो इसके लिए आप सभी लोग पहले से ही आप क्या करेंगे, तैयार हो जाइए। रिवीजन क्लास जियोग्राफी की आने वाली है और इसके बाद में जियोग्राफी के बाद में hindi sahitya का महासंग्राम 2.0 आने वाला है। महासंग्राम 2.0 आने वाला है, बहुत ही धाकड़ अंदाज में उसमें पढ़ाने का प्रयास किया जाएगा। उस वीडियो के लिए आप तैयार हो जाइए। महासंग्राम 2.0 एकदम से चीड़ करके रख देगा आपकी परीक्षा को, मज़ा आ जाएगा अगर उस वीडियो को आप देख लेंगे। लगभग एक या दो घंटे की क्लास होगी, मेरे हिसाब से एक ही वीडियो में समाप्त करने का प्रयास रहेगा, लेकिन अगर नहीं हो पाता तो दो वीडियो आपकी लग जाएंगे, लेकिन बहुत ही मतलब एक भी प्रश्न फिर आपका छूटेगा नहीं, इस प्रकार से आप करके आएंगे। जियोग्राफी, पर्यावरण, आपदा प्रबंधन और जलवायु परिवर्तन BA 3rd Semester का या मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर इसमें बताए जाएंगे। ये महासंग्राम रिवीजन क्लास है, आप परीक्षा के अंत समय में इस वीडियो को देख करके जाएंगे, परीक्षा में आप पूरा का पूरा लिख करके आएंगे, आपको कुछ नहीं पता है। इस वीडियो को अगर ध्यान से देखेंगे दो से तीन बार आपका डा-, सारा डाउट क्लियर होगा। और डाउट का जब आपने कभी पढ़ा नहीं और एक बार भी पढ़ करके जा रहे हैं तो फिर डाउट नहीं होगा, आप आसानी से जो कुछ भी आपको होगा दिमाग में जा करके लिख देंगे, ठीक है। अगर आपकी कॉपी भरी तो आपको नंबर मिलेगा और आप आसानी से पास होंगे। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल के लिए। Good night, I love you.